दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि फ़ोटोशॉप पर क्रॉप टूल का यूज़ करके Passport Size फोटो कैसे बनाएं। तो दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं skill knowledge. वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो बिना वेट के चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने फ़ोटोशॉप ओपन करके रखा है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको उस फ़ोटो को लेकर आना है जिसको पासपोर्ट साइज़ करना है। तो अभी हम इस पर डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ओपन का विंडो ओपन हो चुका है। इसके बाद अब हम यहाँ से अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सिंपली ओपन पर क्लिक कर देते हैं। तो अब यहाँ पर एक फ़ोटो आ चुका है। इसके बाद सबसे पहले आपको क्रॉप टूल को लेना है। तो क्रॉप टूल आपको टूल बॉक्स में मिलेगा। उससे पहले यहाँ पर एक बात ध्यान में रखना है। देखिए, ये जो दूसरा टूल है, तो पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि इस टूल का यूज़ करके Passport Size फोटो कैसे बनाएं। अगर आप नहीं जानते हैं तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। ओके, तो हाँ, देखिए, क्रॉप टूल को लेने के लिए दो रास्ते हैं। एक तो ये है कि आप माउस से इस पर क्लिक करके इसको ले सकते हैं। दूसरा शॉर्टकट ये है कि आप केवल सी को प्रेस कर दें, बस ये क्रॉप टूल ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। क्रॉप टूल को सिलेक्ट करने के बाद ऊपर आप देखेंगे कि विड्थ और हाइट का साइज़ आ चुका है। बताने का मतलब ये है कि आपके कंप्यूटर में अगर इस तरह साइज़ नहीं आता है तो आपको यहाँ पर विड्थ में 2.5 cm यानी कि सेंटीमीटर और हाइट में 3.5 cm को मेंशन करना है। इसके बाद यहाँ रेजोल्यूशन में आपको 300 मेंशन करना होगा। ओके दोस्तों, Passport Size फोटो का सेंटीमीटर में यही साइज़ होता है। इसके बाद चलिए अपने फ़ोटो को क्रॉप कर लेते हैं। तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग माउस से अपने फ़ोटो को इस तरह सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इंटर को प्रेस करना है। तो यहाँ पर ये जो साइज़ है, अब ये Passport Size फोटो का ही साइज़ है। इसके बाद कंट्रोल प्लस ए यानी कि कंट्रोल ए को प्रेस करके इस पूरे फ़ोटो को सिलेक्ट ऑल कर लेना है। उसके बाद कंट्रोल प्लस सी यानी कि कंट्रोल सी को प्रेस करके पूरे फ़ोटो को कॉपी कर लेना है। इसके बाद कंट्रोल प्लस एन यानी कि कंट्रोल एन को प्रेस करना है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का न्यू का विंडो ओपन होगा। अब यहाँ पर हम ए फोर पेज चॉइस करेंगे। इसके बाद सिंपली ओके करते हैं। इसके बाद यहाँ पर कंट्रोल प्लस we यानी कि कंट्रोल we को प्रेस करके उस फोटो को पेस्ट कर देना है। तो अब ये ए फोर पेज पर आ चुका है। अब इसको ऊपर नीचे या दाएं बाएं करने के लिए मूव टूल लेना होगा। तो टूल बॉक्स में देखिए, सबसे पहला टूल मूव टूल है। चाहे तो आप मूव टूल पर क्लिक कर दें या फिर केवल वी को प्रेस कर दें। ओके, तो हमने मूव टूल को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद इस फोटो को उठाकर ऊपर सेट कर देते हैं। अब यहाँ पर अगर फ़ोटो पर स्ट्रोक करना है, स्ट्रोक का मतलब फ़ोटो का बॉर्डर, ठीक, तो माउस पकड़ लेना है और एडिट मेन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए स्ट्रोक का ऑप्शन मिल जाएगा, ओके। अगर माउस से नहीं तो स्ट्रोक करने के लिए Shortcut Key होती है alt plus E plus S, यानी कि अल्ट ई एस को प्रेस करना है। तो यहाँ ये स्ट्रोक का बॉक्स ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर थ्री लिखना है और इस कलर पर क्लिक करना है और यहाँ से ब्लैक कलर को चॉइस कर लेना है। इसके बाद ओके, यहाँ पर भी ओके कर देना है। तो अब आपके फ़ोटो पर चारों तरफ एक बढ़िया सी बॉर्डर लाइन आ चुकी है। अब इसकी कॉपी बनाने के लिए शिफ्ट प्लस आल्ट को दबाए रहना है और माउस से देखिए इस तरह से कितनी भी कॉपी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आपको और ज़्यादा कॉपी करना है तो एक बात ध्यान में रखना है, ऊपर देखिए यहाँ पर सिक्स लिखा हुआ है तो आपको कंट्रोल प्लस ई यानी कि कंट्रोल ई को प्रेस करना है। तो यहाँ पर फाइव हो गया, यानी कि कंट्रोल ई को बार बार प्रेस करना है जब तक यहाँ पर ये कॉपी वाला ऑप्शन हट ना जाए तब तक कंट्रोल ई प्रेस करना होगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद अब आपके सारे फ़ोटो एक लेयर में हो चुके हैं। अब इधर देखिए, अपने फ़ोटो को शिफ्ट और आल्ट के साथ उठाकर कितनी भी कॉपी बना सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं रोज़ाना इस तरह की तमाम वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.